बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि भगवान कल्कि का अवतार किस स्थान विशेष पे होना है, कलयुग का अंत होना है तो कैसे होना है, उसके वास्तविक लक्षण को हम कैसे चिन्हित कर पाएंगे, क्या वास्तव में ब्रह्मांड का विनाश, महाविनाश होने वाला है। आज इस वीडियो के माध्यम से डिटेलिंग करेंगे और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। मुख्यतः हमने श्रीमद् भगवत गीता और श्री रामचरितमानस, मनुस्मृति, bhavishya malika और गर्ग संहिता को हमने आधार बनाया है। जब जब अधर्म की बढ़ोतरी होती है तो धर्म संघ स्थापना के लिए भगवान अवतरण होते हैं, धरा अवतरण करते हैं। और त्रेता युग में प्रभु श्री राम जी ने अपने धर्म की स्थापना के लिए धरा अवतरण किया। द्वापर युग में भगवान श्री कृष्णा जी पधारे और कलयुग में कल्कि अवतरण होने वाले हैं, अर्थात भगवान कल्कि के रूप में अवतार लेने वाले हैं। युग चक्र के अनुसार आपको जानकारी भी है कि चार युग अर्थात सतयुग जिनकी भोग आयु अर्थात पूर्ण आयु सत्रह लाख अड़सठ हजार, दूसरे पायदान पर त्रेता युग जिसकी भोग आयु बारह लाख छियानवे हजार और तीसरा द्वापर युग जिसकी आयु सीमा आठ लाख चौसठ हजार और कलयुग चौथे क्रम में जो चार लाख बत्तीस हजार की भोग आयु सीमा में से, जिसे कलयुग में जो धर्म का जो चारों आधार जो होना चाहिए, जो सतयुग में होता था, वह विलुप्त हो गया, अधर्म में बढ़ोतरी होती गई। अर्थात कलयुग की जो आयु सीमा चार लाख बत्तीस हजार में से चार लाख सत्ताईस हजार घटा दिया गया, अर्थात पांच हजार वर्ष ही बचे हुए हैं। जो सतयुग का जो धर्म का आधार सत्य, स्वच्छता, दया और क्षमा की बात जो की जाती है धर्मशास्त्र के अनुसार, अर्थात कलयुग में इन चारों विशेषताओं में से धर्म का आधार, धर्म के पैर में कुछ भी शेष नहीं रहा। मित्रों, इस वजह से कलयुग की जो भोग आयु सीमा मात्र पांच हजार वर्ष मानी गई और वर्तमान समय में जो कलयुग की जो आयु को हम पार कर चुके हैं, एग्जैक्टली देखा जाए जो कैलकुलेशन के तहत सामने आई है, वह वर्ष का आयु सीमा के तहत पांच हजार एक सौ छब्बीस वर्ष को हम प्राप्त कर चुके हैं। अब bhavishya malika की बात किया जाए तो bhavishya malika जो ग्रंथ है, एक विशिष्ट ग्रंथ है जिसकी रचना छह सौ वर्ष पहले ही उड़ीसा में अर्थात उड़ीसा में जन्मे श्री Achyutananda Dasa सहित पंच शाखाओं ने, पांच मित्रों ने किया। और इन ग्रंथ के माध्यम से, अर्थात Bhavishya Malika जो ग्रंथ है, इसके माध्यम से कलयुग की समाप्ति कैसी होनी है, उसके लक्षण क्या होने वाले हैं, yug parivartan के दौर में हम कैसे पहुंचने वाले हैं, प्रभु Kalki Avatar के बारे में भी संपूर्ण एक इन बातों का खुलासा किया गया है, बताया गया है। जहां कलयुग की आयु जो पांच हजार वर्ष बताई गई है, जिसमें हमने, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, पांच हजार एक सौ छब्बीस वर्ष की पूर्णता वाले इस कालखंड में जब हम चल रहे हैं, तो इसी Bhavishya Malika में बताया गया है कि सन दो हज़ार पच्चीस में जब शनि मीन राशि में प्रवेश करेंगे, वहां से समस्या आती हुई दिखाई देगी। और दो हज़ार पच्चीस से दो हज़ार बत्तीस तक के इस अंतराल कालखंड में बहुत सारी बातों में, चीजों में, व्यवस्थाओं में बदलाव को हम देखेंगे। अर्थात दो हज़ार पच्चीस में ही इस Bhavishya Malika में बताया गया है कि आप मोबाइल, कंप्यूटर, वैज्ञानिक यंत्र और सैटेलाइट को यूज नहीं कर पाएंगे। दो हज़ार बत्तीस तक यह समस्या बढ़ती हुई चली जाएगी और यही वह समय होगा, अर्थात दो हज़ार पच्चीस से दो हज़ार बत्तीस तक का जो yug parivartan के दौर में, अर्थात कलयुग और सतयुग के संधि काल, संगम युग काल में हम प्रवेश करेंगे। और इसी दो हज़ार पच्चीस से दो हज़ार बत्तीस के अंतराल कालखंड में, चूंकि जो बातें मैं आपको बता रहा हूं ध्यान से समझने की आवश्यकता है, इसमें आठ प्रकार की बातें सत्य साबित होती हुई दिखाई देंगी। थर्ड वर्ल्ड वार की बात की गई है, खाद्य संकट की बात की गई है, पवन प्रलय, जल प्रलय, अग्नि प्रलय, भूकंप, अकाल और अनजान बीमारियों जैसी आ, समस्या आती हुई दिखाई देगी। Bhavishya Malika में भगवान श्री जगन्नाथ जी के निर्देश से ही श्री Achyutananda Dasa सहित पंच शाखाओं ने धर्म संस्थापना के लिए, मानवीय कल्याण के लिए और मानव को सचेत करने के लिए अवतार लिए, ऐसी मान्यता है। यह भी बताया गया कि हर युग में पंच सखा रहे हैं। अर्थात यदि हम सतयुग की बात करें तो सतयुग के समय में भी पांच सखाओं का नाम लिया गया है, अर्थात नारद, मार्कंड, गार्गव, स्वयंभू और कृपाजल का नाम लिया गया है। आगे बढ़ते हैं, त्रेता युग की बात की जाए तो प्रभु श्री राम जी के साथ नल, नील, जामवंत, सुषेण और भगवान हनुमान जी का नाम लिया गया है। अब द्वापर युग में बात किया जाए तो लॉर्ड कृष्णा जी के साथ भगवान श्री कृष्ण कृष्ण के साथ दाम, सुदामा, सुबल, सुबाहु और श्री बक्ष का नाम लिया गया है। अर्थात जो पंच सखाओं ने जो Bhavishya Malika की रचना की है, मानव जाति के कल्याण और मानव को आगाह करने के लिए उन्होंने बहुत कुछ बताया है। अब युग चक्र के अनुसार आते हैं तो सतयुग, त्रेता युग और द्वापर युग में थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है।
उनकी आयु में घटोतरी नहीं हुई, अर्थात युग का जो भोगकाल था, भोगने की समय सीमा थी, उसमें घटोतरी नहीं हुई। परंतु कलयुग में यह घटोतरी अर्थात चार लाख बत्तीस हजार की जो आयु सीमा कलयुग की बताई गई है, चार लाख सत्ताईस हजार आयु सीमा को घटाते हुए पांच हजार वर्ष कर दिया गया। अर्थात कलयुग की आयु इस संदर्भ में श्रीमद् भगवत गीता में भी अर्जुन ने लॉर्ड कृष्णा से सवाल पूछा था कि यह समय सीमा की घटोतरी आखिरकार क्यों हुई। भगवान ने पाप कर्मों का जिक्र किया और उन्होंने बताया कि कलयुग में कुछ ऐसा होगा कि मनुष्य अनैतिकता में समावेश हो जाएगा, झूठ बोलेगा, पिता माता स्त्री शिशु ब्रह्म हत्या जैसी बातें होने लगेगी, नंगे तरीके से स्नान करेगा, नग्न अवस्था में शयन करेगा, विष्णु प्रतिमा जी की पूजा नहीं होती हुई दिखाई देगी, विश्वासघात जैसी दुर्व्यवस्था का आगमन होता हुआ दिखाई देगा दिया जाएगा, दिखाई देता हुआ उस प्रतीत काल में कलयुग प्रवेश करेगा। गौ चारागाह श्मशान भूमि पर कब्जा भी होगा, गौ हत्या, जीव हत्या और भ्रूण हत्या जैसी बातें भी दिखाई देने वाले उस प्रतीत काल में कलयुग पहुंचेगा। स्त्री, विधवा स्त्री से गलत काम करने वाले बातों को हम देख सकेंगे। अर्थात जब भगवान श्री कृष्णा ने अपनी लीला समाप्त की थी तो उस समय भी कलयुग अपने बारह सौ वर्ष को भोग चुका था। कलयुग के तीन अवतारों की बात की गई है, अर्थात कलयुग में तीन अवतारों में दो अवतार ऑलरेडी हो चुके हैं। पहला अवतार भगवान बुद्धा जी की बात की जाती है, दूसरा अवतार भगवान चैतन्य महाप्रभु जी की बात की जाती है और तीसरा अवतार प्रभु Kalki Avatar के रूप में जन्म लेने वाले हैं। और Kalki Avatar का जन्म श्रीमद् भगवत गीता में इसको सुंदर तरीके से व्याख्यायित किया गया है और महाभारत के वन पर्व में भी बताया गया है कि संभुत संबल गांव अर्थात संबल गांव में भगवान कल्कि अवतरण लेंगे। और संबल गांव की बात होती है तो भारतवर्ष के उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद जिले में एक संबल गांव है और दूसरा उड़ीसा के जाजपुर में संबल गांव को चिन्हित किया गया है। अब कलयुग का अंत जब होना है तो उसके लक्षण क्या हैं, अर्थात उसे कैसे ट्रेस आउट करेंगे? तो आध्यात्मिक परिवर्तन क्या क्या होने वाले हैं, अर्थात कलयुग के समापन को कैसे चिन्हित करेंगे? तो मंदिरों के ऊपर वज्रपात होगा या आध्यात्मिक परिवर्तन के तहत जो बातें बताई गई है धर्मशास्त्र पुराणों के माध्यम से। बद्रीनाथ, श्री केदारनाथ, गंगा अर्थात गंगोत्री, यमुनोत्री धाम के मार्ग ध्वस्त होते हुए दिखाई देंगे, मानव वहां नहीं पहुंच पाएगा। जोशी मठ जो उत्तराखंड में है, भगवान श्री नृसिंह मंदिर या भगवान की प्रतिमा टूटती हुई दिखाई पड़ेगी। गंगा जी विलुप्त होती हुई दिखाई देंगी। मंदिरों में मांसाहार और सुरापान का आगमन होता हुआ दिखाई देगा। श्री जगन्नाथ क्षेत्र जो उड़ीसा में है, बार बार उल्कापिंड गिरता हुआ दिखाई देगा। श्री जगन्नाथ भगवान जब स्थान छोड़ेंगे और कल्कि का अवतार लेंगे तो उनके सिंहासन में आग लगती हुई दिखाई देगी और मंदिर में चोरी भी होगी। पत्थर गिरेंगे, पत्थर पर उल्लू बैठेंगे, ध्वज पताका पर गिद्ध बैठते हुए दिखाई पड़ेंगे, खजाने खाली होते हुए दिखाई देंगे, अन्याय होगा। और जब जगन्नाथ धाम में उनके रसोई में, रसोई घर में जब बिजली गिरेगी तो यह जान लीजिए, ऐसा बताया गया है कि कलयुग का समापन हो चुका रहेगा। ग्रहों नक्षत्रों के परिवर्तन की बात की जाए कि क्या वास्तव में कलयुग समाप्त होने वाला है, तो चंद्रमा की किरणें धुंधली होंगी और सूर्य की किरणें दस गुना तेज हो जाएगी। आकाश में उल्का पिंड खूब गिरेंगे और सूर्य और चंद्रमा के चारों ओर रिंग अर्थात वलय दिखाई देगा। प्रकृति में अर्थात नेचर में भी परिवर्तन को हम देख सकेंगे, अर्थात जब कलयुग समाप्त होने वाला होगा तब की ऐसी बात की गई है। दिन में सियार बोलेंगे, रात को कोयल बोलेंगे। मुर्गे के मुकुट का जो रंग लाल है वह सफेद होता हुआ दिखाई देगा। आंधी, तूफान, चक्रवात, बादल का फटना, भूकंप, ज्वालामुखी फटना, बाढ़, ज्वार ज्वारभाटा में बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी। असमय आम के पेड़ में फूल और फल लगते हुए दिखाई देंगे। असमय ही गौ माता जो स्वर्ग से भेजी हुई एक पशु के रूप में है, मानव कल्याण के लिए भगवान ने भेजा है, उनकी अकाल मृत्यु होती हुई दिखाई देगी। अनजान बीमारियों का आगमन होगा। पहाड़ की चोटी पर बादल फटने से बाढ़ जैसी समस्या आएगी। जलचर और समुद्री प्राणी खूब मरेंगे। पृथ्वी के कोने से हर महीने और हर दिन भूकंप जैसी समस्या को हम सुनते हुए खुद को पाएंगे। मानव सभ्यता में भी ऐसा परिवर्तन होगा जब कलयुग की समाप्ति की बात होगी।
काम वासना, स्वार्थ और अनैतिक कार्य में काफी बढ़ोतरी होगी। बंध्या दोष जैसी समस्या आएगी। संबंधों के प्रति जो भावना ईमानदारी है वह पूर्ण रूपेण समाप्त होती हुई दिखाई देगी। <clears throat> दवाओं के साथ जीने के लिए हम सबों को मजबूर होना पड़ेगा। मांसाहार और शराब का प्रचलन बढ़ेगा। मित्रों, मतलब साफ है कि मानव ने अनैतिकता, अधर्मता और नास्तिकवाद नास्तिकवादी प्रवृत्ति को अपना लिया है और प्रकृति के विरुद्ध कार्य करना शुरू कर दिया है। भोग विलासता युक्त आचार व्यवहार में कदम रख चुका है मानव, और कलयुग के भोगकाल का जो चार लाख सत्ताईस हजार में घटोतरी हुई है, यही सब रीजन है जो धर्मशास्त्र और पुराण कहते हैं। मित्रों, अब यही देखना है कि क्या वास्तव में हम अधर्मी हो चुके हैं। यदि नहीं तो चिंता की कोई बात नहीं है। जो कलयुग की आयु सीमा, जो भोगने वाली समय सीमा है चार लाख बत्तीस हजार है, परंतु जो अधर्म की जो दुर्व्यवस्था का जो आगमन होता हुआ दिखाई दे रहा दे रहा है, इससे कलयुग की आयु सीमा को पांच हजार वर्ष ही बताया गया है। सतयुग के धर्म का आधार जो दया, क्षमा, सत्य और स्वच्छता हुआ करता था, उसी पर ध्यान देना है और समस्त मानव जाति के कल्याण के लिए आपको स्वयं का मूल्यांकन करना है। बाकी सब प्रभु पर छोड़ते हुए अपने निष्ठा भाव से जिस कार्य को संपूर्ण करने के लिए हम इस मानवीय जीवन में पधारे हैं उसे पूर्ण करना है। मित्रों, एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं ज्योतिष आचार्य प्रमिल चतुर्वेदी, नमस्कार, प्रणाम।